गुड मॉर्निंग, गुड आफरनून, गुड इवनिंग, कुड नाइट अर्यवन, कैसे हैं आप लोग? लातों के भूत बातों से नहीं मांगते हैं, शराफत की भाषा सबको समझ में नहीं आदी. मैंने किसे नाम में लिया, मैंने सिर्फ बहुत प्यार से कहा कि आप लोग नई लोगों के साथ में प्यार से रहें, काइन्डस दिखाएं, क्यूंकि सुसाइट हो जाने के बाद में रोने से अच्छा, सुसाइट के पहले माहौल को थोड़ा रेक्टिफार कर लिया जाया, ल और प्रेस रिलीजस बेज़ जा रहे हैं, ताइम्स अफ इंडिय को, अब ये जो छे महाजीनिस से हैं, मैंसे कुछ तो ऐसे हैं, जो मुझसे बहुत नज्जी की हैं, और परसनल लेवल पे, विर्तिकर लेवल पे, किसले कई साल से यही बात करते आ रहे हैं मेरे साथ में, अब उनको अलग बोलना पड़ रहा है कुछ, उनमें से एक का भाई है, जो अपनी ट्विटर पे, आज से डेर साल पहले, अभी नहीं, डेर साल पहले, ये लिखता है, कि अगर मिजक इंडस्ट्री में यूनिटी होती, तो सब सीनी अलग होता, क्योंकि सच्चाई ये है कि इस समय भारत का एक-एक मिजश्यन परतारित है, टॉर्चर्ड है, क्योंकि उसको वो नहीं करने दिया चाह रहा, जो वो करना चाहते है, उसकी लैंग्विच है, उसके भाई के, सगे भाई के, तो यहीं पर इनसान मार खा जाता है, क्योंकि जोटा आदमी जोटी चले चलता है, और बात यह है कि Times of India आप इतने respectable newspaper है, I understand that हर मीडिया में एक paid media section होता है, पर यह जो case है, यह publicity किसी फिल्म के नहीं हो रही है, यह सही गलत की बात हो रही है, यह किसी के future की बात हो रही है, उसमें आप अगर पूरा पूरा वैसा article डालते हैं, जो उनकी press release है, कुछ तो change कीजिए, आप उनका point of view लिख रहे ह null and void, I don't think आपने लिखा हुए बात, आप इस तर की newspaper है ही नहीं, कोई भी honest journalist अपना verdict नहीं दे देगा, मैंने कुछ point का, उनने कुछ point का, आपने दोरों पक्ष बता दे, यह खतम बात, verdict आप कैसे दे सकते हैं, कि it stands null and void, छे लोगों की वज़े से, तो थोड़ा से changes आपको क पहले से हैं, सबको पता है कि press release कैसे लिखी जाती है, क्या लिखी जाती है, क्या language होती है, don't do all these things, और, बोशिन कुमार, अब तो तेरे नाम देना ही पड़ेगा मुझे, और अब तो तू की लाएक है, तूने घड़त आदमी से बंगा ले लिया, समझा, तू भूल गया हो करने से लिख लोगा दो, भाई, बाल ठाकरे से मिलवा दो, भाई, अबू सलेम से बचा लो, याद है ना, अबू सलेम से बचा दो, बचा लो मुझे, भाई, अबू सलेम कालिया दे रहा है, याद है कि नहीं इस सब चीजे हैं, तो मैं तूझे around, मेरी मूह मतलग ना अब अगर तुने मेरे से पंगा लिया तो वीडियो मैं आपने यूट्यूब चैनल में डाल दूँगा और बहुत धूम धाम से डालूँगा समझा मेरे मूं मत लगना अपके वाद से